विगत वर्षों में 10 जगह पर, 10 राज्यों में NIA ने अपने काम का विस्तार किया है। 19 में चंडीगढ़, 20 में रांची, इम्फाल और चेन्नई, 22 में जयपुर, अहमदाबाद, बेंगलुरु, पटना, भोपाल, भुवनेश्वर, कुल मिलाकर 3 साल में 18 राज्यों में अपनी पहुंच को मजबूत कर कर वहां पर अपने अस्तित्व को NIA को ने बनाया है। वहां ब्रांचेस खोले गए हैं और मुझे पूरा भरोसा है कि कार्यक्रम हमने बनाया है 2024 की मई के पहले, देश में नए चुनाव आने के पहले देश के सभी राज्यों में एनआईआर, NIA अपनी उपस्थिति दर्ज करा लेगी। हर जगह पे NIA की ब्रांच होगी, इसका मुझे विश्वास है। मित्रों, मोदी सरकार ने वामपंथी उग्रवाद, टेररिज्म और टेररिज्म से रिलेटेड कई सारे गुना, जैसे फेक करेंसी हो, जैसे नारकोटिक्स हो, इस सब के खिलाफ एक जीरो टॉलरेंस की नीति को अख्तियार किया है और इसीलिए हमने NIA को मजबूत करने में कोई कसर नहीं छोड़ी। नरेंद्र मोदी सरकार का जीरो टॉलरेंस की नीति को अख्तियार करने के लिए हर संभव ये प्रयास रहा कि आतंकवाद संबंधी सारी सूचनाओं को इरिस्पेक्टिव ऑफ पॉलिटिकल पार्टी राज्यों के साथ साझा किया जाए। आतंकवाद विरोधी जितने भी कानून हैं, आतंकवाद को सपोर्टिव जितनी भी एक्टिविटी है, इसके खिलाफ जितने कानून हैं, वो सभी कानूनों को पुख्ता और सख्त बनाया जाए। आतंकवाद विरोधी इन्वेस्टिगेशन करने वाली सभी संस्थाओं को मजबूत किया जाए और इसमें दोष सिद्धि के प्रमाण को 100% करने का लक्ष्य रखा जाए। और उसी उपक्रम में NIA को मजबूत करने का काम हमने किया है और मुझे आनंद है कि 94.23% दोष सिद्धि जो 75% तक चली गई थी 2014 में, उसको बढ़ाकर 94% लाने में NIA ने सफलता प्राप्त की है। वो बहुत आनंद का विषय है। मित्रों, NIA को मजबूत करने के लिए भी क्वालिटी ऑफ इन्वेस्टिगेशन, तकनीकी श्रेष्ठता, साइबर और फॉरेंसिक सहायता, बेस्ट मैन पावर, उनका प्रशिक्षण और कंटिन्यूअसली लर्निंग प्रोसेस, ये सारी चीजों को NIA की कार्य पद्धति में इनबिल्ट कर लिया गया है।